ओ हर विश्णूं की कथा सुनाऊं मंगलकारी बंदन गाऊं नारायन विश्णूं भगवान गल्गों दास का तुम कल्याद ओ ताता सब के पालन हारे पोशन सब का करने वाले सब की करता बड़े ही महान पूझे तुम को सकल जाहा ओ राम बने त्रेता में आए संत मुनी सारे हर शाए त्रेक्षी को तार की आए काम सब के दाता रा जाना ओ विश्णू का एक रूप कहावे परिशुराम की कथा को सुनावे सुनलू पूरक था कब खान नारायन जी दिल में ग्यान ओ सहस्त्र बाहु एक राजा कहाए अभिमाने बड़ा पाप कमाए नर्म का करता नावो मान जगली सारी थे परिशाद ओ अगनी देव ने उसे समझाया ओ अगनी देव ने उसे समझाया दोगी जब तुम निज सम्मान जग में बढ़ेगा राजन मान ओ राजाने तब वचन उचारे जग सारा ये मेरे सहारे यूने कराओं भोजिता काँ जागा तब मन में अभिमान ओ अगनी देव तब क्रोध में आए अगनी वनों पर वो बरसाए जरनी लगा सारा अस्थान आपने ऐसा किया रेखा ओ नगरी महेश्मती जलती जाए अगनी रोश सुनो बढ़ता जाए दूनिया पवते लगाते ज्यान जलाओं निकाते अप अस्थान ओ रिशिया पव तब शाप था दिन प्रोध था तब राजन पे की हाँ जलती नगरी बनी शमशान निशिवर सब तब लिया था जाए ओ विश्म धरेंगे जब वबतारा मुनिया पव ने यही उचारा शहर श्क्र वाहू के हर लेंगे प्रार यही है इसका अरे निदार ओ तब ही परशु राम थे जाए ओ तब ही परशु राम थे जाए संतों की रक्षक परशु राम जिन की आराथे शिव भगवार ओ तप की ना शिव जी को ध्याया शिव से धनुष पिनाक था पाया करदी शिव ने पूरण का परशायते परशु राम ओ नगरी महिश्मती तप वो धाए खत्रिया सारे मर गिराए नर्म भजा का रख्रिया मान नगरी में गुझा जेगा ओ सैनिक सास्त्र बाहु पठाए परशु राम के पिता को सताए तो जेडा आश्रम हरनी प्राण वहा नहीं थे परशु राम ओ प्रोध की अगनी बढ़ती जाए परशु राम तब सहना पाए ये आथारण का तब आहवान दिखता नहीं था कोई रेनी दाए ओ मात पिता फ्रतिशोद लिया तब राजा पापी गरजा था तब मारा पापी की अरे निदान संतो मुनियों का रखा अपमान ओ खत्रिय वंच का किया संहारा ग्रंथ बताते ते किस बारा सुझे लो आगे कथा का ये ग्यान परशु राम जी बड़े बलवान ओ विश्णू ने ये रूप था धारा खत्रिय वंच का कुल संहारा पूरण की जी सारे रिकां गुन्जब जेगां तब जेगां ओ अत्री जो अपने पथ से भटके काल के ग्रास में वो ही अटके पित्वी में पाया निज सम्मान धर में भजा का बढ़ गया मान ओ नारायन ही क्रिष्ण कहाए कंस को मारा धर्म बचाए नजवारे गिरधारे शाम सारे रूप रेने भगवार ओ गज और ग्राह का बंधु छुडाते द्रौपत को जो चीर बढ़ाते मुरेली बजाते मेरे शाम सबके मन को भाताना ओ नरसीतारा कुबजातारी मीरा भाई भक्ति स्विकारी सार थी अर्जुने के भगवार भग तो बोलो राम या शाम ओ रक्षा करन हरी प्रभु जी आये हर युग में सब भक्त बचाएं ऐसे विश्णों शिर भगवार जहु दिशा दूझे एक नाव ओ महिमा वेश्णूं प्रभु की गाई हितकारी है सदा सुखदाई भुखडु को हर ना महिमा का ग्यान जै विश्णू ना रायड ना देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान हमारे अपने भक्त की रक्षा करते नारायण भगवान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान नारायण के वो अवतारी देवताओं की गुरु कहाती जो भी इनकी भक्ती करता उसके सब भंडार भराते इनकी भक्ती करने वाले मुक्षिधाम बैकुंठ गुपाते जो भी व्रत करे गुरु भार का उसके बिगडे काम बनाते सभी मुसीबत टल जाएंगी हो जाए कल्यान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान एक बार की कथा सुनाओं भ्यान लगाकर सुनती जाणा पिक निर्धन ब्रामण बेचारा निक्षा मांगना भोजन लाना उसकी पतनी बड़ी आलसी कई कई दिन तक ना तहारा पंडित जीवी दुखी हो रहा रोज रोज पढ़ता समझारा माने ना कोई बात ब्रामणी करे बहुत परेशान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान इश्वर की किरपासे भक्तों पंडित घरीक जनमी कन्या पचपन से ही बढ़ी वो चंचल भरी भजण नित करती कन्या गुरु बार के व्रत करती थी जार बरश की हुई जो कन्या पढ़ने जाती जब गुरु कुल में यूब फेर दी जाती कन्या रस्ते में बिखरे जों हो जाते थे स्वर्ण समान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान कुरु कुल से जब लोट के आती जों समेट के वापस लाती सोने के जों करके सपाई बेचुन में बाजार में आती बंदित के घर खुशियां छा गई अन्यवर तुप वास भगवी अटक रही थी एक दिन वो जों मन में वो देवो को धवी देख लिया जब उसके पिता ने धन्य भाग रह्मान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान बोले कन्या से वो जाके जनियों बेटी घ्यान लगाओ सोने के जों अगर जो भट को सोने के एक छाज भिलाओ देव गुरु से मैं मांगूंगी पिता जी बस आशी शद जाओ करके ध्यान गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान गुरु कुल से जब लोटके आई तोनी का एक छाज भपाया घर आ करके लगी पटकने संतर रूपनी घर की आया उसी राह से एक राजा का राज कुमार थरक से आया देखके वो अदबुत नजारा दिल में देवो वड़के आया भूल गया सब सुदबुत अपनी बदल गए सम्मान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान पता चला जब पुत्र विराहका राजा मन में गया खबराए राज कुमार ने अपने पिता से साली बाती दीवत लाए सोने जो फटके जो खन्या उससे दो मेरा विवा कराए राजा ने दिये भेज गामन प्रापण जाके पता लगाए विवा कराया फिर दोनों का इश्वर का वरदान देव गुरू भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान गन्या जब ससुराल चली गई राम्हण घर फिर से दुख चाई राम्हण पतनी रहती गंदी पूझा पाट कुछ ना कर पाई राम्हण भूखा मरने लगा जब दोनों पेटी की घर जाई पेटी ने धन धान निल दे कर मात पिता को विदा कराई कुछ दिन तक तो हुआ गुजारा खत्म हुआ धन धान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान पिर से पहुँचे बेटी के घर मिनिया भी कब तक कर पाए फिर भी कन्याने दोनों को उस दिन घर अपनी ठहराए उसने फिर अपनी मैया को प्रहसपधी की वर्त कराए बहुत ही जादा भूख सताए एक दिन व्रत में जूठन खा गई व्रत का किया नध्यान देव गुरु भगवान हमारे प्रहसपथी भगवान रोध आ गया फिर बेटी को मां को बहुत खूब समझाई बंद कर दिया कोठरी अंदर पूखी प्यासे रात दिताई उस बेटी ने अपनी मां को पत की सारी विधी बताई गुरु वार के व्रत लगी करने प्राकण घर में खुशिया चाई दूडु पूत सब सुख लगे मिलने जीवन बना महान देव गुरु भगवान हमारे प्रहसपथी भगवान देव गुरु भगवान हमारे प्रहसपथी भगवान गुरु वार को ग्रक्जो करते पीले वस्त्र है व्रत में पहने केला व्रुष पूजन करवाई गथा सुने फिर ब्रास्पती की अपना जीवन धन्य बनाए पीले चने की दाल और गुड का व्रत में फिर परसाद है पाए गुरु प्रास्पती खुश हो कर देते खुशियों का दान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान गुरु वार के दिन वैवक्तों अपड़े भी नाधोने पाए घर में चोका नहीं लगाना और केश भी नाधों पाए नाही करे हजामत शेविंग और नसर की बाल कटाई ना काटे ना खुण को इस दिन कर जो सारी खुशिया चाही प्रम्हन को करवाए भोजन मिले सभी वरदान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान जो भी करे ये नियम का पालन पर चाही उसकी हो जाए पांजों की गोदी भर जाती पर चाही संतान भुपाई ज्यान बढ़ेगा और यश्वे भव शंत्रू यां से सपाई लोक सुखी पर लोक सुहेला अंत समय बेखुंट पुझाई लिखता है लोकेश प्रजापती पाया गुरु से ज्यान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान देव गुरु भगवान हमारे प्रहस्पती भगवान